सबी के लिए बहुत आवशक है जानना, विशे शुरूप से यहां जो माताई आई है उनको तो यह बहुत जरूरी है, वैसे तो पुर्षों के लिए भी जरूरी है, भाईयों को भी जरूरे है, लेकिन माताउं से इसका connection है सीरा सीरा, वो यह है कि जब भी आप भोजन बनाते हैं और खाते हैं, तो कभी भी भोजन में दो चीज एक साथ ऐसी मत बनाईए जो एक दूसरे के विरोधी है, तासीर में एक दूसरे के उल्टे है, तासीर में एक दूसरे के उल्टे होने का मने कोई धंडा है, कोई गरब है, ऐसी चीज़े एक साथ मत बनाईए, कोई ऐसे तो मैं सीधे बात पर आता हूँ, ज़्यादा उसको घुमाने की मजाए, कि आप जिन चीजों की एक दूसरे के विरुत तासीरे उनको साथ में ना बनाए ना खाएं। पीसियों रोगों का ये कारण बनेगा, दूद और दही साथ में। इसी तरह से हमारे रसोई घर में प्याज है, प्याज कभी भी खाएं तो दूद के साथ महीं खा सकते। तो प्याज की कोई चीज साथ में होनी है। और प्याज खानी है तो दूद की कोई सी चास, चीज साथ में खाएं। प्याज के साथ जो दोस्ती है वो दही की है, दही के साथ भरपूर प्याज खाईए, दही में प्याज डालके खाईए, प्याज में दही डालके खाईए, हम कई वार सलेट बनाते हैं न दही का उपयोग करते हैं, तो प्याज दही बेस्ट कॉम्बिनेशन है सलेट का, तो दह दूद उसके साथ नहीं, प्याज के साथ दूद नहीं, प्याज के साथ दूद नहीं, इसी तरह से एक तीसरी चीज हमेशा याद रखें लाइफ में, शहद के साथ घी कभी मत खाईए, घी और शहद दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन हैं अगर एक साथ खाएंगे तो, वैसे दूनों अमरुत हैं, घी भी अमरुत है, शहद भी अमरुत है, लेकिन साथ में खाएंगे तो यही दोनों जहद, तो घी और शहद नहीं खाईए, इसी तरह से उड़त की दाल, काली वाली उड़त की दाल, दही के साथ कभी मत खाईए, इसको मैं फिर से रिपीट कर सुनने में गलती मत करना आप इसको, काली वाली उड़त की दाल, दही के साथ कभी मत खाईए, पंजाब में आप सब लोग उसे मा की दाल केते हैं, मा की दाल अकेले खानी है, दही उसके साथ नहीं, क्यों नहीं, मा की दाल के साथ कभी भी दही मैंने खाके देखा, नॉर्मल है लेकिन जब भी मा की दाल के साथ दही खाया भीजी हाई हो गया जब भी खाया तो मेरा आप सभी माताओं को विशेश निवेदन है कि दही बड़ा अगर उड़त की दाल का बड़ा है तो दही के साथ मत खाई है मूं की दाल का बड़ा दही के साथ खाई है मूं की दाल दही के साथ खा सकते हैं अरहर की दाल दही के साथ खा सकते हैं तूर की दाल दही के साथ खा सकते हैं मसूर की दाल दही के साथ खा सकते हैं चने की दाल की दही से बहुत अच्छी दोस्ती है खेसारी की दाल दही के साथ खा सकते हैं, सोयावीन की दाल दही के साथ खा सकते हैं, एक ही दाल है भारत में और दुनिया में, उरत की दाल, काली उरत की दाल, मा की दाल, जिसको दही के साथ नहीं खाया जाता है, कारण एक और है उसका, ये मा की दाल जो है ना सबसे जादा प्रोटीन वाली है, दुनिया को digest होने में सबसे जादा समय लगता है और कोई भी acidic चीज है वो high protein को digest होने में रुका मत पैला करती है तो मागी दाल के साथ दही नहीं खाना, बाकी किसी भी दाल के साथ दही खाए, फिर आप पूछेंगे कि कोई emergency हो जाए, दही भी खाना है, मागी दाल भी खानी है, तो दोनों के बीच में एक घंटे का डिफरेंस कर दीज़े मां की दाल खाके एक घंटे बाद दही खा सकते हैं या दही खाने के एक घंटे के बाद मां की दाल खा सकते हैं इसके आगे का एक नियम है जो बहुत ज़रूरी है आप सबको फॉलो करना वो ये कि कभी भी दही को नमक के साथ मत खाएं, मा की दाल शेसाथ लसी है, एक घंटे बार, दही को कभी भी नमक के साथ मत खाएं, दही को हमेशा मीठी चीजों के साथ खाएं, दही को शक्कर के साथ खाएं, दही को गुर के साथ खाये, दही को बूरे के साथ खाये, दही को खांट के साथ खाये, दही कभी भी नमक के साथ पीका खाये तो भह़ी अच्छा मीठा दही है ताजया दही है खटापन नहीं आया है तो फीका खा लिए थोड़ा खटापन आया है तो गुर डाल के खाये चीजी डाल के शक्कर डालिके जी हाँ मैं अभी आगे आ रहा हूं मैं अभी थोड़ी देर में आ गहा रहा हूं इसी निएम पर तो अभी तक मैंने में नौ नियम बताए हैं नौ नियम रिपीट कर रहा हूं कि दो बज़तूएं एक गूसरे के विरोधी हैं तो साथ में नहीं खाना जो करूस Sorry साथ में नहीं खाना है, दही नमक साथ में नहीं खाना है, दूद और प्याज साथ में नहीं खाना है, दही के साथ अगर मीठा खाएंगे तो सबसे अच्छा है, दूद के साथ अगर नमक खाएंगे तो सेना नमक काला नमक की खाना है, नहीं तो आप हमेशा के ये भूली जाएए ना नमकी बदल दीजे तो ये कहानी खत्म हो जाएगी, मुझे समझाने ही पुड़ेगा, इसके आगे दो-तीन चीज़े छूट गई है, खटे फलों के साथ कभी भी दूद नहीं खाना है, खटे फलों, संत् आधी आधी ले सकते हैं, खटे फलों के साथ दूद नहीं खाना है, आम एक exception है, क्योंकि आम जो है ना, alkaline है, आम ऐसे डिक है नहीं, आम जब तक खटा है, मने कच्चा है तो ऐसे डिक है, पकने के बाद वो alkaline हो जाता है, इसलिए आम और गूद तो खासकते हैं, बागी ख हैंतरा है, मुसमी हैं, अंगूर है, ये दूद के साथ नहीं खासकते हैं, और एक चीज़ जी, सेव खासकते हैं दूद के साथ, क्योंकि सेव सिप्रिक नहीं है, सेव एकुली alkaline है, तो वो दूद के साथ खासकते हैं, गाजर है, सेव है, दोनो alkaline है, मूली दूद के साथ खा सकते हैं, सेव दूद के साथ खा सकते हैं, चीकू दूद के साथ खा सकते हैं, केला दूद के साथ खा सकते हैं, जो एसिडिक चीज़े हैं, वो दूद से अवाइड करिए, दूद के साथ मन लीजिए, और एक छोटी सी बात इसी में जोड़नी है, कटहल की सबजी कभी भी खाएं, तो उसके साथ दूद मत खाएं, ये एक ही exception है, cuttle acidic नहीं है, cuttle alkaline है, फिर भी वो दूद के साथ वरजिद है, ये एक exception है, और exception का कारण ही है, कि cuttle का वोई किस्ता है, high protein है रोजा, उसको digest होने के लिए disturbance होता है दूद से, इसलिए आयरुवेज में कह दिया रहा हटा किस के साथ क्या खाएं, किस के साथ क्या नहीं खाएं, घर में कभी भी आप कोई ऐसी चीज बनाएं, जो तासीर में गरम है, उसके साथ ठंडी चीज को लना हो, जैसे आजकल मैंने देखा है, हम गरम गरम खाना खाके आईस्क्रीम जरूर खाते हैं, अपना सत्यानाश करें और ये सत्यानाश कैसे होता है कोई आपको शादी में बुलाता है इंविटेशन देखे कि आईए और हमारे यांग गरम डिनर खाके आईस क्रीम खाके मर के जाएए और एक नहीं खाएए डबन खाएए और मैंने तो पंजाब में ऐसे भी महान महान लोग देखे है कि आईस क्रीम में गरम रसुल्ला डाल के खाएए महां मूर खुरे है पता नहीं कहां से आएए गरम गरम रसुल्ला भी एक तम ठंडे आईस क्रीम में डाल के खाएए फिर पूझो भई क्या कर रहे हैं तो कहते हैं तेस्ट है जी अशरीर का देखना है कि टेस्ट का देखना है तो आप कहीं पे डिनर में जाएए मैं ये नहीं कहता डिनर में मज़ए जरूर जाएए लेकिन ध्यान रखिए कि अगर डिनर गरम गरम आपने खा लिया है तो ठंडी आईस्क्रीम मत खाएए और कई लोग पंजाब में ऐसे हैं याद ही नहीं रखते अभी चाय पी अभी आईस्क्रीम खा लेगे हाँ उनको बिल्कुल एक मिनट में लगता चाय पी के निकले कहीं आईस्क्रीम खा के आगे आईस्क्रीम खा के आगे इधर चाय पीली या इधर कॉफी पी तो चाय और कॉफी दोनों गरम है और आइसक्रीम बहुत थंदी है इनका combination नहीं है बहुत तकलीफ होती है शरील किने तरवास कहो खाने को फालों एक गरता कम से कम गरम चीजग क्हाने के एक गरते के बाद थंडी चीज या थंडी चीज खाने के एक विस्टे के बाद गरम चीज और वैसे मैंने कला आपको सूत्र बताता है ठंडा कुछ खाना ही नहीं है क्योंकि आईस क्रीम तो 10 डिगरी से कम की है वो शरीर को तकलीफ ही देने वाली है तो आप बोलेजिए फिर आइस्क्रीम को कैसे खाएं गरम करके खाएं अगर आइस्क्रीम खानी है तो उसको गरम करें फिर खाएं मैं अमरत सर गया था एक बार तो अमरत सर में एक बहुत अच्छी चीश शाहिद यहां भी होगी कुलफी यह जो कुलफी है इसको थोड़ा गरम करके खा लेजिए आइस्क्रीम से बैटा है थाउजन टाइमस बैटा है क्यों हाँ रबडी खाएं ना तो कुलफी वो शायद रबडी की ही बनाएं खूप सूद गरम करके रबडी जैसा हो जाता फिर कुलफी जमाते तो कुलफी को थोड़ा गरम करेंगे तो रबडी जैसा ही हो जाता वो खाने लाइक है माइक्रोवेब से अच्छा है डैसका चूलब तो आप जो है रबडी खाये आइस्क्रीम छोड़ दीजे कुलफी पे आ जाये और कुलफी को हलका गरम करके खाये वो आपके लिए बहुत मुफीद है कारण एक ही है कि आइस्क्रीम में जितने केमिकल्स है कुलफी में एक भी नहीं कुलफी में दूद ही दूद है वो भी अच्छे से गरम किया हुआ है बस उसको जाद है ठंटा कर दिया तो वो जम गया है आप उसका ठंटा पन निकाले के खा लीज़े और नहीं तो एक आखरी आप्शन बताता हूँ खाना ही है आपको तो मेरा ये कहना है कि उसको सली के से खाये जैसे आप कुलफी खा रहे है न तो उसका तरीका ये है कि पहले उसको मूँ में रखिए थोड़ी दे कुलफी का टुकड़ा काटके मूँ में रखिए और उसको भुमाईए तो जो लार है वो उसको अपने आप गरम कर देगी जब हरी की गरम हो जाब फिर अंदर लेज़े ये लास्ट आप्शन है जब खानी ही है मेरी बात तो मानियों उसको गरम करके खाईए खानी ही है तो थोड़ी दिर मूँ में रखिए उसको भुमाईए थोड़ी लार से वो गरम हो जाएगी